दोस्तों, आप सभी लोग एक बार मोदी जी को thank you बोल दीजिए अच्छे दिन लाने के लिए। एक स्टूडेंट के लिए अच्छा दिन क्या हो सकता है? नोटिफिकेशन टाइम पर आए, एग्जाम टाइम पर हो, सिलेक्शन टाइम पर हो, लेकिन मोदी जी के अच्छे दिन में जो है इसमें से कोई भी जो है टाइम पर नहीं हो रहा है। IBPS RRB prelim call letter को लेकर के IBPS ने इतना जो है सस्पेंस क्रिएट कर दिया है कि बहुत सारे कैंडिडेट जो है इसको लेकर के जो एकदम जो फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, उदास हो गए हैं। आप लोग हमेशा कमेंट कर रहे हो कि सर आज भी जो है कॉल लेटर नहीं आया। मैं आप सबको कल बताया था कि जो है कॉल लेटर जो है आज नहीं तो कल शाम को आ जाएगा। मुझे उन लोगों ने एश्योर किया था कि कल तक जो है कॉल लेटर आ जाएगा। और दोस्तों आज सुबह से मैं 10 बजे के बाद से जो है रेगुलरली मैं ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहाँ पर विजिट कर रहा हूँ, वहाँ पर उनके टोल फ्री नंबर है वहाँ पर कॉल कर रहा हूँ। जैसे मुझे टाइम मिल रहा है वो दो बात बोल रहे हैं कि हाँ जल्दी आ जाएगा, आप अपना ईमेल आईडी चेक करते रहिए, ऑफिशियल जो है वेबसाइट चेक करते रहिए। यानी जो आप सबको जो है IBPS ने जो है परेशान करके रख दिया है, टीचर से लेकर के कैंडिडेट को लेकर के जो है परेशान करके रख दिया है। दोस्तों IBPS अब क्या चाहता है, क्या करने वाला है, तो आने वाले टाइम में ही जो है पता चलेगा। लेकिन मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, आप में से जितने सारे सीरियस कैंडिडेट हैं, आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करते आ रहे हैं, आप जो है एक दिन और वेट कीजिए। IBPS की तरफ से जो है कुछ ना कुछ जो है क्लैरिटी तो ज़रूर आएगा। एग्ज़ाम पोस्टपोन हो रहा है कि एग्ज़ाम जो है हो रहा है, लेकिन जो है एग्ज़ाम तो हंड्रेड परसेंट होगा ही। लेकिन IBPS ऐसा क्या कर रहा है जिसकी वजह से जो है कॉल लेटर जो है नहीं निकाल रहा है, वो तो IBPS ही बता सकता है। बस आप सबको मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग जो है एकदम काल्म रहिए और जितना आप स्टडी कर सकते हैं उतना आप करने की कोशिश कीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट जो हैं एग्ज़ाम दूसरे जगह भरे हैं सेंटर, तो उसको लेकर के परेशान है कि कॉल लेटर आ जाता हम लोग टिकट की व्यवस्था करते। लेकिन आप कोशिश कीजिए पढ़ने के लिए और ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर विजिट करते रहिए। जैसे कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आएगा मैं आप सबको प्रोवाइड करूँगा। Thank you so much, God bless you.